प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे वायुमंडल में ऑक्सीजन कैसे आती जाती है, यानी प्रतिस्थापित होती है। How is the oxygen in the atmosphere replaced? ये तो सभी जानते हैं कि पौधे हो या जीव जंतु हो, सबको श्वसन के लिए यानी सांस लेने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है और बदले में ये सब कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, यानी सांस में ऑक्सीजन लेते हैं और सांस छोड़ते वक्त कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। पौधे भोजन बनाने के लिए अपने हरे पत्तों में छोटे-छोटे छिद्रों की सहायता से वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड को खींचते हैं और ज़मीन से जल और अपने क्लोरोफिल के उपयोग से सूर्य के प्रकाश में भोजन बनाते हैं। भोजन बनाने की विधि में जो सबसे खास बात यह है कि वे वापस वातावरण में ऑक्सीजन छोड़ते हैं, अर्थात भोजन बनाते वक्त पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं और सांस लेते वक्त पौधे कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, परंतु ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा छोड़ते हैं, इसलिए ये वातावरण को ऑक्सीजन देते रहते हैं। Plants also consumes oxygen for respiration, but they produce more of it than they consume. That's why we say plants produce oxygen. इसलिए हम कहते हैं कि पौधे ऑक्सीजन पैदा करते हैं। It is very much clear that animals cannot live without plants. Similarly, plants also cannot survive without animals. इससे ये बात बिल्कुल साफ हो गई है कि जीव जंतु पौधों के बिना जीवित नहीं रह सकते हैं। इसी तरह पौधे भी जीव जंतुओं के बिना जीवित नहीं रह सकते हैं, क्योंकि जीव जंतु नहीं होंगे तो पौधे कुछ ही दिनों में सारी कार्बन डाइऑक्साइड को अपने भोजन में खर्च कर देंगे। अब कोई कार्बन डाइऑक्साइड नहीं बचेगी तो पौधे भोजन कैसे बनाएंगे? इसी तरह अगर सिर्फ जीव जंतु होंगे और पौधे नहीं होंगे तो जीव जंतु सारी की सारी ऑक्सीजन को अपने श्वसन में ही खर्च कर देंगे और चारों तरफ सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ही बचेगी। This shows the interdependence of plants and animals. इससे यह स्पष्ट हो जाता है कि पौधे तथा जंतु एक दूसरे पर निर्भर हैं। आइए अब वायु के कुछ अन्य उपयोग भी जान लेते हैं। अदर uses of air. बच्चों, आपने पवन चक्की के बारे में तो सुना ही है, windmill. ये हवा की सहायता से चलती है। हवा यानी वायु पवन चक्की को घुमाती है और इस पवन चक्की का उपयोग हम ट्यूबवेल से पानी निकालने तथा आटा चक्की को चलाने में करते हैं। पवन चक्की बिजली भी पैदा करती है।
यानी बोट्स को आगे बढ़ाने में हवा बहुत आवश्यक है, बहुत लाभदायक है। ग्लाइडर हो या पैराशूट हो या आसमान में उड़ता हुआ हवाई जहाज हो, इन सबको चलाने में हवा बहुत सहायता करती है। इसके अलावा हमारे चारों तरफ जो पक्षी हैं, चमगादड़ हैं, कीड़े मकोड़े हैं, ये भी वायु की उपस्थिति के कारण ही उड़ पाते हैं। वायु से ही पौधों के बीजों तथा फूलों के परागकण इधर-उधर फैलते हैं। जल चक्र में भी वायु एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है।